Let's see one more example. <clears throat> Say we are having integration of e raised to power x into sin x dx, ये क्वेश्चन, ठीक है। अगर हम आईलेट के हिसाब से देखें तो इसमें e raised to power x क्या हो गया, एक्सपोनेंशियल, sin x क्या हो गया, ट्रिग्नोमेट्रिक। तो उसका मतलब क्या है कि इन दोनों में पहले कौन आया, ट्रिग्नोमेट्रिक। तो जो ट्रिग्नोमेट्रिक sin x आया that should be first function, this should be second function, ये ठीक है। Now answer I is equals to, <clears throat> इसमें by parts लगाया, जो फर्स्ट Function है वो पहले टर्म में तो एज इट इज लिखा जाता है sin x, ठीक है, और जो दूसरा टर्म होता है उसमें डिफ्रेंशिएट करके लिखते हैं, तो sin x का Differentiation कितना होगा, cos x, ठीक है। फिर e raised to power x का integration तो e raised to power x होगा, और integrate तो दोनों जगह किया जाता है, e raised to power x, यहाँ पे भी e raised to power x dx, ठीक है। अब ऐसा करने से नया integral आ गया, ये जो integral है ये अब नया क्वेश्चन हो गया वापस, ठीक है। इसको कैसे भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अगर substitution लग रहा हो, डायरेक्ट फॉर्मूला लग रहा हो, या फिर वापस by parts लग रहा हो, कुछ भी लगा सकते हैं जो लग जाए, ठीक है। अब तुम इसको ऐसे सोचो कि ये वापस क्या हो गया, ट्रिग्नोमेट्रिक एंड एक्सपोनेंशियल हो गया, ठीक है। <clears throat> अच्छा, मैंने एक बार पहले ये शायद मेंशन किया था कि अगर यहाँ पे जैसे यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्रिक और ये इसमें हमने ट्रिग्नोमेट्रिक को पहला बोला है, यहाँ पे भी हम ट्रिग्नोमेट्रिक को पहला बोलेंगे और इसको दूसरा बोलेंगे, ठीक है। ये जो Function है e raised to power x वो इस Function के integration से आया है, ठीक है, और ये जो दूसरा Function है ये sin x के Differentiation से आया है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे अपना चॉइस रिवर्स कर दूं कि मान लिया जो integration से आया है उसको मैं फर्स्ट Function बोल दूं, तो ये आगे जाके क्या होगा, डिफ्रेंशिएट होगा। ऐसी जो ये वाला Function आया है इसको अगर मैं सेकंड बोल दूं, इसको integrate करूं, तो हम इस integral से वापस यहाँ पे पहुंचेंगे जहां से क्वेश्चन शुरू किया था। मतलब जब इसमें अगर मैं रिवर्स करके by parts लगाऊं तो यहाँ से एक टर्म जनरेट होगा, वो तो इसको कैंसिल कर देगा, और जो दूसरा टर्म होगा वो वापस ही आ जाएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि इफेक्टिवली हमने क्या किया कि हम एक कदम आगे गए फिर एक कदम वापस आ गए, तो वहीं खड़े हैं जहाँ पे खड़े थे। मैथमेटिकल टर्म्स में बोले तो हमने i is equals to something से शुरू किया, फिर समथिंग, फिर इज इक्वल्स टू समथिंग, और लास्ट में आके वापस आई आ गया, ठीक है। अच्छा, ये जैसे हमने i is equal to something से शुरू किया और वापस जाके वापस आई आ गया, तो इसका मतलब ये नहीं है कि मान लीजिए किसी भी क्वेश्चन में हमने ऐसे शुरू किया, integration शुरू किया और आगे जाके वापस आई बराबर आई आ गया, <clears throat> तो इस बात का ये मतलब नहीं निकलता है कि this is always true, hence I can be any function, या फिर हम बोल देंगे क्वेश्चन अनसॉल्वेबल हो गया, ये आंसर बेकार है। ठीक है, इसका मतलब क्या निकलता है अगर आई बराबर आई आ गया? इसका मतलब ये निकलता है कि जो हमने मेथड लगाया है that is not working. उसका ये मतलब नहीं कि मेथड गलत है, but that is not working, that is not good enough. ठीक है, उसका मतलब क्या है, we are suppose to think of something else, कुछ दूसरा मेथड सोचना पड़ेगा। ठीक है, अगर ऐसे आ जाता आई बराबर आई ऐसे आ जाता, और उसका मतलब अगर हम ये निकाल पाए कि it is true for all functions, तो, तो फिर हम किसी भी integration में क्या करेंगे, दो से मल्टीप्लाई करेंगे, दो से डिवाइड करेंगे, मतलब एक बार मल्टीप्लाई डिवाइड किया, उससे अगले स्टेप में दो दो कैंसिल कर दिया, वापस आई आ गया, तो दुनिया का हर क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा एक लाइन में ऐसे तो। ठीक है, तो i is equal to I आने का मतलब क्या हो गया कि जो भी हमने किया वो बेकार हो गया, दोबारा करना पड़ेगा किसी नए मेथड से, और कोई मतलब नहीं। ठीक है, what I was trying to emphasize कि अगर हम एक बार हमने ये वाला चॉइस ले लिया, मान लीजिए इसको सेकंड बोला, इसको फर्स्ट बोला, तो वो चॉइस में अगर उस चॉइस को हम कंसिस्टेंट रखेंगे, अगर हम दोबारा by parts लगा रहे हैं तो उसको रिवर्स नहीं करेंगे। रिवर्स करोगे तो जहाँ से शुरू किया था वापस वहीं पहुँच जाओगे। I is equal to sine x into e raise to power x minus, इस पर अब हमने by parts लगाया। ठीक है, फर्स्ट Function तो कॉस एक्स ऐसे ही रहेगा, दूसरा function e raise to power x का integration करो, फिर e raise to power x आ जाएगा, ये आ गया। फिर minus integration of cos x का differentiation minus sine x into e raise to power x का integration e raise to power x. ठीक है, ये बन गया। इसको अगर मैं वापस सिंप्लीफाई करके लिखूं तो this will be sine x into e raise to power x minus cos x into e raise to power x plus integral of sine x into e raise to power x into d x. ठीक है, ये माइनस माइनस प्लस हो गया और एक ये बाहर माइनस है तो उसकी वजह से ये नेट क्या हो जाएगा, माइनस, ऐसे हो गया माइनस। ठीक है, अब ये फिर क्या आ गया, ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सपोनेंशियल। <clears throat> अब हमने क्या किया, एक मिनट रुक के सोचा कि हो क्या रहा है।
ये जो ओरिजिनल क्वेश्चन था उसमें एक साइन था और एक ई रेस पावर एक्स था, ठीक है। उसके बाद जो नया integral जनरेट हुआ उसमें कॉस हुआ, कॉस आया और एक ई रेस टू पावर एक्स आ गया। उसके बाद एक बार और by parts लगाया तो फिर जो नया Function जनरेट हुआ उसमें फिर साइन एक्स आ गया, e raise to power x आ गया। उसका मतलब क्या है कि ये तो नेवर एंडिंग हो गया, मतलब ये तो कभी खत्म ही नहीं होगा, क्योंकि e raise to power x को integrate करते रहो वो e raise to power x ही रहेगा। साइन एक्स को डिफ्रेंशिएट करते रहो लगातार, वो sine cos sine cos sine cos ऐसे चलता रहेगा। उसका मतलब क्या है, अगर हम इसके आगे ऐसे ही प्रोसीड करते चले जाए तो क्वेश्चन कभी खत्म नहीं होगा, ये ठीक है। बट यहाँ पे हम क्या चीज़ ऑब्जर्व कर सकते हैं कि जो जिस integral से हमने शुरू किया था, ठीक है, वो integral आ गया। तो मतलब जिसको हमने शुरू किया था अगर उसको आई बोला है तो दिस इज ऑल्सो आई। अच्छा, आई अलग है और ये फर्स्ट एंड सेकंड अलग है। फर्स्ट सेकंड Function को गोले में बंद कर दिया, इन सर्कल कर दिया, ठीक है, ओके। लकीली क्या हुआ, जहां हम आई से शुरू हुए थे वो ये टर्म के बाद राइट हैंड साइड पे फिर आई आ गया, ये ठीक है। वो आई भी माइनस साइन के साथ आया, माइनस साइन के साथ आया तो ये लेफ्ट पे चला जाएगा। अब इस integral को ऐसे किया, sine x minus cos x into e raise to power x, यहाँ से, ठीक है, I is equals to sine x minus cos x into e raise to power x divided by two, ये आंसर आ गया। लास्ट में जाके हमने प्लस सी कर दिया, ये आंसर। तो किस टाइप का क्वेश्चन हो गया, ये क्वेश्चन हो गया इस टाइप का कि हमने एक integral से शुरू किया, फिर हम आगे बढ़ते चले गए, वापस जाके जिस integral से शुरू किया वही जनरेट हो गया नेगेटिव साइन के साथ, ठीक है, जो तो फिर उस टर्म को हम लेफ्ट हैंड साइड पे ले गए। हमने ये क्यों बोला नेगेटिव साइन के साथ, क्योंकि ये एग्जैक्ट आई आ गया। अगर ये प्लस आई आ जाए तो, तो आई दोनों तरफ से कैंसिल ही हो जाएगा, आई दोनों तरफ से कैंसिल हो गया, उसका मतलब कि again this method is not working. अगर यहाँ पे प्लस के साथ आई आया होता तो फिर ये दोनों टर्म भी कैंसिल हो जाने चाहिए थे, ठीक है। अगर मान लीजिए प्लस आई आ जाए और आई आई कैंसिल हो जाए दोनों तरफ से, तो फिर इक्वेशन से क्या आ जाएगा, sine x is equal to cos x, sine x is equal to cos x आएगा, वो तो हमेशा सही नहीं होता है। उसका मतलब क्या है कि हमने पक्का कुछ गड़बड़ किया है, कहीं ना कहीं किसी स्टेप में कोई गलती की है, ठीक है। तो वापस जाके अपनी गलती चेक करेंगे, कहीं प्लस माइनस का गड़बड़ क्या होगा। या फिर अगर ऐसे हो जाए, मान लिया प्लस आई की बजाय प्लस आई बाई टू आ जाए कि एग्जैक्ट कैंसिल ना हो, तो भी चल जाएगा। अगर मान लिया प्लस आई बाई टू आ गया तो उसको लेफ्ट पे ले जाओ, वहां से आई पता लग जाएगा।
ये ठीक है। अच्छा, अगर मैं इस क्वेश्चन के बारे में सोचूं, माने सॉल्व करने से पहले मैंने एक दो स्टेप आगे सोचा होता कि क्या होने वाला है इस क्वेश्चन में। ई रेस टू पावर एक्स को डिफ्रेंशिएट कर लो, integrate कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, वो हमेशा e raise to power x रहेगा। सिमिलरली साइन एक्स को डिफ्रेंशिएट कर लो, integrate कर लो, ये साइक्लिक ऑर्डर में साइन कॉस साइन कॉस आता रहेगा। ठीक है, तो अभी तो हमने क्या किया कि साइन एक्स को फर्स्ट Function बोला और इसको हमने सेकंड Function बोला। तो उससे क्या हो गया कि दो बार by parts लगा के, पहली बार साइन कॉस में कन्वर्ट हुआ, फिर by parts लगाया तो कॉस साइन में कन्वर्ट हो गया। दो बार by parts लगा के हमने राइट हैंड साइड पे वापस आई जनरेट कर लिया। ठीक है, अब अगर मान लिया, अब अगर मान लिया कि अगर, अगर मान लिया हमने कि उल्टा चॉइस कर दें, यहाँ पे शुरू में ही साइन एक्स को सेकंड बोल दें और ई रेस्ट पावर एक्स को फर्स्ट बोल दें, तो भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, तो भी कोई दिक्कत नहीं। ये ठीक है, मतलब अगर आईलेट रूल के हम ऑपोजिट चले जाएँ इस क्वेश्चन में, ऐसा नहीं कि हर क्वेश्चन सॉल्व हो जाए, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में अगर हम चॉइस रिवर्स कर दें तो भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। ये ठीक है, इसीलिए हमने शुरू में बोला था कि आईलेट कोई फुल प्रूफ रूल नहीं है, ये तो एक केवल गाइडलाइन है। ये ठीक है, अगर मैं ई रेस्ट एक्स को फर्स्ट बोलूँ तो ई रेस्ट एक्स को डिफ्रेंशिएट करते रहो, ई रेस्ट एक्स ही आता रहेगा, तो इसकी वजह से Function चेंज नहीं होगा। साइन एक्स को मैं सेकंड बोल के integrate करूँ तो पहली बार माइनस कॉस आ जाएगा, फिर उससे अगली बार वापस साइन का टर्म आ जाएगा, फिर आई आ जाएगा, फिर भी सॉल्व हो जाएगा, सॉल्व वैसे भी हो जाएगा। ठीक है, किसी भी क्वेश्चन में ऐसे जब हम by parts वगैरह लगाने वाले हैं तो थोड़ा एक दो स्टेप डाउन द लाइन सोच लिया कि क्या हो रहा होगा। ठीक है।